नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
हेलो क्लास, तो चलिए अब जैसा कि हमने ax plus B Y plus C बराबर जीरो के विभिन्न रूप देखे थे, तो उसमें हमने तीन रूप देखे थे। कौन-कौन से आपको याद हैं? ढाल अंतःखंड रूप, अंतःखंड रूप और तीसरा हमने देखा था लंब रूप। तो उन्हीं तीनों पर आधारित हम एक एग्जाम्पल कर लेते हैं जिसमें वह तीनों रूप कवर हो जाएँगे। तो देखिए, और मुझे यकीन है आपको यह एग्जाम्पल करके वह आसानी से समझ में आ जाएँगे। तो देखिए, यहाँ हमें रेखा का समीकरण क्या दिया गया है, three x minus four y plus ten बराबर जीरो। यह हमें रेखा का समीकरण दिया गया है, मतलब यह रेखा का व्यापक समीकरण दिया गया है। और वैसे जो व्यापक समीकरण था वह क्या था, a x plus b y plus c बराबर जीरो। अब इसकी तुलना हम करें, मतलब a x plus b y plus c बराबर जीरो की तुलना हम three x minus four y plus दस बराबर जीरो से करें तो हमें क्या मिल जाएगा बताइए। ए बराबर हमारे पास तीन आ जाएगा, बी बराबर हमारे पास माइनस चार आ जाएगा और सी बराबर दस आ जाएगा। अब देखिए, सबसे पहली बात ये क्या पूछ रहे हैं, ये पूछ रहे हैं ढाल के बारे में। तो ढाल हम कैसे निकालें? आपको याद है जब हमने रेखा का व्यापक समीकरण या a x plus b y plus c के विभिन्न रूप देखे थे, तब हमने सबसे पहला रूप देखा था ढाल, ढाल रूप देखा था, है ना। तो हमने वहां क्या किया था, y बराबर एम एक्स प्लस सी की फॉर्म में इस वाली इक्वेशन को बना दिया था, है ना।
कैसे बनाया था? अब आपको याद ही होगा, है ना? हमने ax और c को इधर ज़ीरो के पास भेजा, है ना, बराबर में भेजा और b से भाग कर दिया। वही काम हम यहाँ भी कर लेते हैं, किसमें? Three x minus four y plus ten बराबर ज़ीरो में। तो यहाँ पर अगर हम करेंगे तो देखिए यह माइनस फोर वाई है ना, बराबर माइनस दस माइनस थ्री एक्स, यही हो जाएगा। अगर माइनस कॉमन ले लें तो फोर वाई बराबर थ्री एक्स प्लस दस या वाई बराबर तीन बटे चार एक्स प्लस दस बटे चार। अब देखिए यह इक्वेशन आ गई आपके पास, y बराबर तीन बटे चार प्लस दस बटे चार। इसकी कंपैरिजन आप इससे कर दीजिए, y बराबर एम एक्स प्लस सी से, क्योंकि यहीं से तो हमें ढाल मिलेगी। और यह जो इक्वेशन हमने बनाई है y बराबर तीन बटे चार एक्स प्लस दस बटे चार, इसको कहां से बनाया है? जो हमें समीकरण दी गई है प्रश्न में। तो यहां से आप देखिए m बराबर कितना आ गया, देखिए तीन बटे चार, तो यही तो इसकी ढाल हो गई, है ना। तो इस इक्वेशन की ढाल क्या हो गई, या इस रेखा के समीकरण की ढाल क्या है, तीन बटे चार है। अब हम दूसरे की तरफ चलते हैं जो पूछ रहा है x तथा y अक्ष के अंतःखंड, है ना। तो आपको याद है अंतःखंड वाली इक्वेशन कुछ ऐसी दिखती है, है ना। ये याद कीजिए जब हमने रेखा के समीकरण के विविध रूप पढ़े थे तो वहां हमने देखा था कि अगर x और y पर x पर क्रमशः a अंतःखंड और y पर b अंतःखंड कट रहा है तो उसका समीकरण x बटे a प्लस y बटे b बराबर एक आ रहा है। तो अगर हम यह three x minus four y plus ten बराबर जीरो को अगर कुछ इसके रूप में लिख दें तो हम a और b के मान कंपैरिजन करके निकाल सकते हैं। तो लिख लेते हैं। तो पहले क्या करें, पहले तो हमें 10 को इधर भेजना पड़ेगा बराबर में, है ना, बराबर माइनस दस हो जाएगा। अब यहां बराबर में एक बनाना पड़ेगा तो माइनस दस से भाग दे देते हैं, मतलब थ्री एक्स बटे माइनस दस माइनस फोर वाई बटे माइनस दस बराबर एक हो गया, है ना। अब यहां से हम क्या कर सकते हैं, इस तीन को भी नीचे भेज सकते हैं, या x बटे माइनस दस बटे तीन, है ना। अब यह माइनस माइनस तो हो जाएगा प्लस, तो प्लस वाई बटे दस बटे चार बराबर एक। अब देखिए यह इक्वेशन देखिए जो हमने पहले लिखी x बटे ए प्लस वाई बटे बी बराबर एक, और यह इक्वेशन देखिए। अब हम कंपेयर कर सकते हैं ना, है ना। अब हम कंपेयर करके क्या निकालेंगे, देखो यहां से a बराबर कितना मिलेगा हमें, माइनस दस बटे तीन और बी बराबर क्या मिलेगा बताइए, दस बटे चार या यूं कहें पांच बटे दो। तो ए और बी क्या थे इस वाले इक्वेशन के लिए बताइए, ए और बी क्या है? ए है एक्स अक्ष का अंतःखंड या एक्स अंतःखंड और वाई और बी क्या है, वाई अंतःखंड। तो एक्स अंतःखंड कितना आया, माइनस दस बटे तीन और वाई अंतःखंड कितना आया, पांच बटे दो। तो माइनस दस बटे तीन एक्स अंतःखंड और पांच बटे दो वाई अंतःखंड हमें मिल गया। अब चलिए अपने तीसरे पॉइंट की तरफ चलते हैं। हमें तीसरा पॉइंट कह रहा है लंब रूप तथा पी और तथा ओमेगा का मान ज्ञात कीजिए, है ना। अब लंब रूप आपको याद है क्या था, x cos omega plus y sine omega बराबर पी। हमें इस फॉर्म की इक्वेशन बनानी है किस चीज को, इस three x minus four y plus ten बराबर जीरो के। और याद आपको यह भी याद होगा जब हमने रेखा के समीकरण के विभिन्न रूप पढ़े थे तो उसमें तीसरा रूप लंब रूप पढ़ा था, तो हमने एक कुछ सूत्र बनाए थे। क्या बनाए थे बताइए, आपको याद है? हमने बनाए थे p बराबर प्लस माइनस सी बटे under root a square plus b square. और बताइए कॉस ओमेगा बराबर क्या बनाया था, प्लस माइनस ए बटे under root a square plus b square. और तीसरा था साइन ओमेगा बराबर क्या आया था, प्लस माइनस बी बटे under root a square plus b square. अब देखिए आपके पास ए का मान है, बी का मान है, सी का मान है, पी आप निकाल लेंगे, कॉस ओमेगा आप निकाल लेंगे, साइन ओमेगा आप निकाल लेंगे। बस इसको उठा के इस वाली समीकरण में रख दीजिए और आपका three x minus four y plus ten बराबर जीरो का लंब रूप बन जाएगा। तो ठीक है, कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम पी निकाल लेते हैं। तो पी बराबर देखिए प्लस माइनस सी का मान दस बटे under root a square plus b square और ए का मान तीन है तो नौ प्लस बी का मान क्या है, माइनस चार है तो कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, या प्लस माइनस दस बटे अब सोलह नौ पच्चीस और उसका अंडर रूट पांच बराबर प्लस माइनस दो, तो है ना। अब देखेंगे हम किसका मान, कॉस ओमेगा का मान। तो कॉस ओमेगा बराबर देखिए क्या है, प्लस माइनस ए मतलब प्लस माइनस तीन बटे अंडर रूट, अब वही under root a square plus b square, ये तो यही आएगा है ना, नीचे जो हमने पी के अंडर रूट में क्या किया है, under root a square plus b square ही किया है, तो इसका मान पांच ही आएगा, वरना कर लेते हैं। चलिए ए क्या है, तीन है तो नौ हो जाएगा ए स्क्वायर, बी माइनस चार है तो बी स्क्वायर सोलह हो जाएगा, यानी कि प्लस माइनस तीन बटे बताइए क्या आएगा, यहां से पांच आएगा। इसी प्रकार साइन ओमेगा क्या आएगा, साइन ओमेगा देखिए, यहाँ से प्लस माइनस बी बटे, और बी का मान क्या है? माइनस चार है। तो अब होना तो वह प्लस माइनस ही है, क्योंकि माइनस चार है तो पहले एक बार प्लस लिया तो माइनस बी हो गया, फिर एक बार माइनस लिया तो प्लस बी हो गया, मतलब प्लस माइनस ही हो गया। Under root A square plus B square का मान कितना आ रहा है? पाँच। अब हम ऐसा करते हैं, इनकी एक एक संख्या लेके समीकरण बना लेते हैं। जैसे p का मान हम दो ले लेते हैं, प्लस वाला कॉस ओमेगा का मान ले लेते हैं तीन बटे पांच, और साइन ओमेगा का मान फिर हमें लेना पड़ेगा माइनस चार बटे पांच। ऐसा क्यों? क्योंकि याद है आपको यह b बराबर माइनस चार था, तो यह साइन ऊपर नीचे हो जाएंगे, क्या हो जाएगा? माइनस प्लस हो जाएगा, है ना। चाहे इसको प्लस माइनस लिखो या माइनस प्लस लिखो, बात एक ही है। तो हम पहले ऊपर वाला साइन ले रहे हैं प्लस दो, फिर प्लस तीन, मतलब प्लस तीन बटे पांच, फिर हम लेंगे माइनस चार बटे पांच। अब p है, कॉस ओमेगा है, साइन ओमेगा है। अब आप यह जो इक्वेशन आपके सामने है इसमें रख दीजिए, तो रखेंगे तो क्या आएगा, देखिए x कॉस ओमेगा, मतलब x कॉस ओमेगा का मान क्या है तीन बटे पांच, फिर क्या है प्लस, लेकिन बाई है, और यह जो है साइन ओमेगा है माइनस का है तो बाहर माइनस ही हो जाएगा इंटू चार बटे पांच, और क्या है बराबर में p का मान क्या है दो। तो यह क्या आ गया लंब रूप आ गया। तो लंब रूप क्या आया तीन बटे पांच एक्स माइनस चार वाई बटे पांच बराबर दो। अब यहां से हमें क्या निकालना है, हमें p तो हमने निकाल लिया, p बराबर कितना आया दो या p बराबर प्लस माइनस दो, यहां से हमने निकाला था। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें ओमेगा का भी मान निकालना है ना, जैसा प्रश्न में बोला गया है। तो अब यहां से देखिए कॉस ओमेगा बराबर तीन बटे पांच है, है ना, तो कॉस ओमेगा बराबर तीन बटे पांच है, तो इसका मतलब ओमेगा बराबर क्या हो जाएगा कॉस इनवर्स तीन बटे पांच। अब यदि तीन बटे पांच किसी कोण का मान है तो यहां से हम ओमेगा प्राप्त कर सकते हैं। जैसे यहां तो तीन बटे पांच मिल गया कॉस ओमेगा बराबर, तो हमें तीन बटे पांच नहीं पता कि किस कोण का मान कॉस में तीन बटे पांच होता है। यदि अभी यदि यहाँ पे कॉस ओमेगा बराबर एक बटे दो मिल जाता तो हम कह देते ओमेगा बराबर साठ डिग्री। इसी प्रकार हम यहां से भी कह सकते हैं ओमेगा बराबर साइन इनवर्स माइनस चार बटे पांच।